जी एस विश्वविद्यालय पिलखुआ में अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस का आयोजन। जनपद हापुड़ में अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर जी एस विश्वविद्यालय के चेयरमैन गंगा शरण शर्मा व शशि शर्मा और डॉक्टर रूपाली शर्मा ने बड़े गौरव के साथ तिरंगा फहराया। उसके बाद राष्ट्रगान हुआ, जिससे माहौल राष्ट्रीय गौरव और भक्ति की भावना से भर गया। अपने संबोधन में गंगा शरण शर्मा ने सामूहिक प्रयास के महत्व पर जोर दिया और जीएस विश्वविद्यालय, जीएस कैंसर संस्थान और जीएस मेडिकल कॉलेज की सफलता में योगदान देने वाले प्रत्येक कार्यकर्ता की कड़ी मेहनत और समर्पण को स्वीकार किया। उन्होंने पूरे जीएस परिवार के प्रति आभार व्यक्त करते हुए कहा, जीएस विश्वविद्यालय और हमारे अन्य संस्थानों की हर उपलब्धि हमारी टीम की अटूट प्रतिबद्धता का परिणाम है। हमने महत्वपूर्ण वृद्धि देखी है, जिसमें जीएस मेडिकल कॉलेज में सीटों में वृद्धि भी शामिल है। उन्होंने बताया कि हम भविष्य में शिक्षा व उपचार के क्षेत्र में नए कीर्तिमान स्थापित करते रहेंगे। शशि शर्मा ने अपने भाषण में देश की आजादी और सुरक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति देने वाले वीर सैनिकों को श्रद्धांजलि अर्पित की। उन्होंने जीएस परिवार के सभी सदस्यों को हार्दिक शुभकामनाएं दी और उन्हें समर्पण और निष्ठा के साथ काम करना जारी रखने के लिए प्रोत्साहित किया। संस्था के डीन डॉक्टर प्रदीप गर्ग एवं मेडिकल सुपरिंटेंडेंट डॉक्टर सुरेंद्र कुमार ने जीएस ग्रुप की अब तक उपलब्धियों पर प्रकाश डाला। जीएस आयुर्वेद मेडिकल कॉलेज एवं हॉस्पिटल के प्रधानाचार्य डॉक्टर भावना ने बताया कि हम आयुर्वेद शिक्षा के साथ साथ आयुर्वेदिक उपचार के क्षेत्र में अच्छी तरक्की कर रहे हैं, जिससे भिन्न भिन्न प्रकार के रोगों में आयुर्वेद उपचार लोगों को प्रदान करा रहे हैं।